क्लास में हम कुछ बातें सीखते हैं जो हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वो कौन सी दोस्तों? तो हम ग्वालियर में समाधि पढ़ते हैं। क्या दोस्तों? ग्वालियर में समाधि। हेडिंग डाल लीजिएगा अपनी नोट्स में, ग्वालियर में समाधि। क्या पढ़ना है हमें? ये पढ़ना है कि ग्वालियर में कौन कौन सी समाधियां हैं, ग्वालियर के किले के भीतर आपको कौन कौन से मकबरे देखने को मिलते हैं। क्लियर दोस्तों? तो सबसे पहला आता है दोस्तों, इस तरह आप हेडिंग डाल लीजिएगा ग्वालियर में समाधि। क्या हेडिंग डालना है आप लोग को? ग्वालियर में समाधि। सबसे पहले दोस्तों ग्वालियर में हमें रानी लक्ष्मीबाई की समाधि देखने को मिलती है। किसकी समाधि देखने को मिलती है दोस्तों? रानी लक्ष्मी बाई की समाधि। किसकी देखने को मिलती है? रानी लक्ष्मीबाई की समाधि। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहां पे है, तो ग्वालियर में है। और इसके बारे में डिटेल में भी बताऊंगा, बिल्कुल परेशान ना होइए। रानी लक्ष्मीबाई के समाधि के पास ही दोस्तों झलकारी बाई, किसकी? झलकारी बाई की समाधि है। किसकी है दोस्तों? झलकारी बाई की समाधि। अब ये झलकारी बाई कौन थी दोस्तों? तो रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगी थी। यस नो? तो ध्यान रखिएगा, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में है और उनकी जो सहयोगी थी झलकारी बाई की समाधि भी कहां पे है? ग्वालियर में। क्लियर दोस्तों? चलिए उसके बाद दोस्तों ग्वालियर में आपको मोहम्मद गौस का मकबरा देखने को मिलेगा। डिटेल में पढ़ाऊंगा, अभी तो बस ये बता रहा हूं कि कौन कौन से समाधि आपको मकबरे मिल रहे हैं। तो ग्वालियर में आपको मोहम्मद गौस का मकबरा मिलेगा। किस, किसका मकबरा मिलेगा? लिखते टाइम प्लीज बोलते रहे दोस्तों। ग्वालियर किले में मोहम्मद गौस का मकबरा मिलेगा और ग्वालियर के किले में ही दोस्तों आपको तानसेन का भी मकबरा मिलेगा। ग्वालियर के किले में, ग्वालियर में ही दोस्तों आपको तानसेन का मकबरा भी मिलेगा। तो आपको ग्वालियर में कितनी समाधि और मकबरे मिलेंगे? तो चार प्रसिद्ध समाधि और मकबरे मिलेंगे। एक बार मेरे साथ बोलिए और क्लास में चीजों को याद करना है। किसकी समाधि? ग्वालियर बाई। किसकी समाधि? रानी लक्ष्मीबाई की समाधि। और रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगी कौन थी? झलकारी बाई। तो उनकी भी समाधि रानी लक्ष्मीबाई की समाधि के करीब ही है। क्लियर दोस्तों? उसके बाद ये मोहम्मद गौस का मकबरा, कौन थे मोहम्मद गौस, इन सबके बारे में चर्चा करेंगे। और जो चौथा मकबरा है तानसेन का मकबरा। तो ग्वालियर किले में आपको कितनी समाधि और मकबरे मिलेंगे? चार। कौन कौन से? रानी लक्ष्मीबाई की समाधि, मेरे साथ बोलिए, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि, झलकारी बाई की समाधि, मोहम्मद गौस का मकबरा और तानसेन का मकबरा। क्लियर दोस्तों? चलिए अब एक एक करके क्या करते हैं दोस्तों, इन सभी की हम लोग चर्चा करते हैं। तो हेडिंग डालिएगा सबसे पहले रानी लक्ष्मी समाधि। क्या? रानी लक्ष्मी बाई समाधि। किसकी समाधि दोस्तों? रानी लक्ष्मी बाई समाधि। कौन सी समाधि? रानी लक्ष्मीबाई की समाधि। आप सभी को पता है दोस्तों कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में गोद लेने के अधिकार को लेकर रानी लक्ष्मीबाई अंग्रेजों के खिलाफ जंग पे उतर गई थी। यस नो? और रानी लक्ष्मीबाई एक अंग्रेज अधिकारी था ह्यूरोज। क्या नाम था उसका? अंग्रेज अधिकारी था दोस्तों, एक अंग्रेज अधिकारी था, उसका नाम था ह्यूरोज। क्या नाम था? ह्यूरोज। इसका भी नाम आपको ध्यान रखना है कि रानी लक्ष्मीबाई किसके खिलाफ युद्ध करती हुई वीर वीरांगना हुई थी तो वो हीरोज थी। ठीक है दोस्तों, ग्वालियर में एक स्थान है दोस्तों फूलबाग। कौन सा स्थान है? ग्वालियर में एक स्थान है फूलबाग। मेरे साथ बोलिए, ग्वालियर में कौन सा स्थान है? ग्वालियर में एक स्थान है दोस्तों फूलबाग, और फूलबाग में आपको लक्ष्मीबाई की समाधि देखने को मिलती है। क्लियर दोस्तों? तो क्या ध्यान रखना है, लक्ष्मीबाई किस अंग्रेज अधिकारी से लड़ते हुई वीरांगना हुई थी? तो ह्यूरोस से लड़ते हुई वीरांगना हुई थी। और रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ पे है? तो ग्वालियर के फूलबाग में है। कहाँ पे है? ग्वालियर के फूलबाग में। क्लियर दोस्तों? चलिए उसके बाद एक और पॉइंट नोट करिएगा दोस्तों, इनकी एक सहयोगिनी थी। कौन थी दोस्तों? इनकी एक सहयोगिनी थी, और कहा जाता है ये जो सहयोगिनी थी जिनका नाम झलकारी बाई था, वो हूबहू रानी लक्ष्मीबाई के जैसे दिखती थी। और इन झलकारी बाई का काम क्या था? क्योंकि झलकारी बाई किसके जैसे दिखती थी? रानी लक्ष्मीबाई के जैसे दिखती थी। तो इन झलकारी बाई का काम था अंग्रेजों को धोखा देना। इन झलकारी बाई ने हूबहू वैसा ही आ, वैसा ही जो है वेशभूषा धारण की थी जैसे रानी लक्ष्मीबाई। तो कई बार क्या होता था दोस्तों, अंग्रेजों को धोखा हो जाता था कि ये रानी लक्ष्मीबाई है, यानी अंग्रेज झलकारी बाई के पीछे आ जाते थे और तब तक रानी लक्ष्मीबाई दूसरे दूसरे तरफ जो है जंग के तलवार लेकर पहुंच जाती थी। तो ध्यान रखिएगा, रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगिनी थी झलकारी बाई। कौन थी दोस्तों? रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगिनी थी झलकारी बाई। और ये झलकारी बाई की समाधि भी दोस्तों फूलबाग ग्वालियर में ही है, यानी रानी लक्ष्मीबाई के समाधि के काफी करीब फूलबाग ग्वालियर में ही है। तो ध्यान रख जाएगा, क्या क्या ध्यान रखना है, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि फूलबाग ग्वालियर में। जल्दी से एक बार मेरे साथ बोल दीजिए, मोनिका राठौर, नैन्सी तोमर, साहिबा साहब, सबको बोलना है एक बार मेरे साथ, गुड आफ्टरनून सबको, कि रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ पे है? फूलबाग ग्वालियर में। और रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगिनी कौन थी? झलकारी बाई। इनकी समाधि भी कहाँ पे है दोस्तों? फूलबाग ग्वालियर में। क्लियर दोस्तों? चलिए, तो एक जगह दोस्तों हमें कई बार कंफ्यूजन होता है और उस कंफ्यूजन को आपके पूछने से पहले ही मैं सॉल्व कर देता हूं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रामगढ़ से, कहां से दोस्तों? रामगढ़ से किन्होंने भाग लिया था? तो अवंती बाई ने भाग लिया था। किस किन्होंने भाग लिया था दोस्तों? अवंती अवंती बाई ने। और इन अवंती बाई की समाधि दोस्तों आपको डिंडौरी में मिलता है। कहां मिलता है? अवंती बाई की समाधि आपको डिंडौरी जिले में मिलती है। क्लियर दोस्तों? और दूसरा पॉइंट ये है दोस्तों, जिस प्रकार रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगिनी थी झलकारी बाई, उसी तरह अवंती बाई की एक सहयोगिनी हुआ करती थी, उनका नाम था गिरधारी बाई। क्या नाम था दोस्तों? उनका नाम था गिरधारी बाई। और एक गिरधारी बाई की समाधि कहाँ पे है? इन गिरधारी बाई की समाधि है मंडला में। क्लियर दोस्तों? काफी कंफ्यूजन होता है, तो ध्यान रखिएगा, रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगिनी कौन है? झलकारी बाई। कैसे याद करेंगे? कुछ दिन में कंफ्यूज हो जाएंगे कि झलकारी बाई रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगिनी थी कि अवंती बाई की सहयोगिनी थी। तो ऐसा ध्यान रखिएगा दोस्तों, झा से झांसी, क्या? झा से झांसी और झा से झलकारी, तो झांसी की रानी की सहयोगिनी झलकारी बाई, झा से झांसी और झा से झलकारी, तो रानी लक्ष्मीबाई की सहयोगिनी कौन थी? झलकारी बाई। और रानी अवंती बाई की सहयोगिनी कौन थी? गिरधारी बाई। रानी लक्ष्मीबाई और झलकारी बाई दोनों की समाधि कहाँ मिलती है? फूलबाग ग्वालियर में। और आपको अवंती बाई और गिरधारी बाई की समाधि कहाँ पे दिखती है? मंडला में। क्लियर है दोस्तों? तो चलिए एक बार मैं, मैं आपको रानी लक्ष्मीबाई की समाधि के दर्शन कराता हूं। ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार की समाधि स्थल पर महारानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा स्थापित है। और आप सभी को पता है कि 18 जून, ये डेट भी लिख लीजिएगा दोस्तों, कि रानी लक्ष्मीबाई का बलिदान दिवस कब मनाया जाता है। क्या दोस्तों? रानी लक्ष्मीबाई का बलिदान दिवस नोट कर लीजिएगा। रानी लक्ष्मीबाई का जो बलिदान दिवस है, क्या है दोस्तों? रानी लक्ष्मीबाई का जो बलिदान दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो नोट करिएगा 18 जून। कब दोस्तों? 18 जून अठारह सौ अंठावन को। कब दोस्तों? 18 जून अठारह सौ अंठावन को। फटाक से नोट करिएगा। क्या नोट करना है कि रानी लक्ष्मीबाई का बलिदान दिवस 18 जून अठारह सौ अंठावन को और रानी लक्ष्मीबाई की समाधि फूलबाग ग्वालियर में। इतनी बात क्लियर हो गई दोस्तों। चलिए कहानी को हम थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। मैंने क्या बताया कि आपको ग्वालियर में टोटल चार समाधि, कितनी समाधि दोस्तों? आपको ग्वालियर में टोटल चार समाधि और मकबरे मिलेंगे। कौन कौन से? रानी लक्ष्मीबाई, झलकारी बाई, उसके अलावा दोस्तों आपको मिलेंगी मोहम्मद गौस का मकबरा, और किसका मकबरा मिलेगा? मोहम्मद गौस के करीब है तानसेन का मकबरा। किसका मकबरा? तानसेन का मकबरा। तो हेडिंग डालिएगा दोस्तों, मोहम्मद गौस का मकबरा। क्या हेडिंग डालना है? मोहम्मद गौस का मकबरा। नोट करिएगा, मोहम्मद मोहम्मद गौस का मकबरा, मोहम्मद गौस का गौस का मकबरा, मोहम्मद गौस का मकबरा। क्लियर दोस्तों? ये भी कहां पे है दोस्तों? ये भी ग्वालियर में है। कहां पे है? ग्वालियर में। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर के फूलबाग में है। और ये मोहम्मद गौस का मकबरा दोस्तों ग्वालियर में एक स्थान है हजीरा। क्या है? हजीरा। तो हजीरा ग्वालियर में है। क्या है? कहां पे है? हजीरा ग्वालियर में। रानी लक्ष्मीबाई और झलकारी बाई की समाधि ग्वालियर के फूलबाग में था। और ये मोहम्मद गौस का मकबरा कहाँ पे है दोस्तों? ग्वालियर के हजीरा में। तो एक बार मेरे साथ बोल दीजिए, मोहम्मद गौस का मकबरा ग्वालियर के हजीरा में। एक बार और बोल दीजिए मेरे साथ, मोहम्मद गौस का मकबरा ग्वालियर के हजीरा में। और रानी लक्ष्मीबाई और झलकारी बाई का फूलबाग में। रानी लक्ष्मीबाई और झलकारी बाई का फूलबाग में। अवंती बाई की समाधि डिंडौरी में और अवंती बाई की सहयोगिनी गिरधारी बाई की समाधि मंडला में। सवाल उठता है दोस्तों, ये मोहम्मद मोहम्मद गौस थे कौन? तो ये मोहम्मद गौस दोस्त दोस्तों एक सूफी संत थे। कौन थे? एक सूफी संत थे। और इन्होंने दोस्तों तानसेन की तोतली आवाज को ठीक किया था। क्या दोस्तों? तानसेन की, लिखिए मेरे साथ, तोतली आवाज। जब तानसेन जो बचपन में थे, जब उन्हें तन्ना पांडे या तन्ना मिश्रा कहते थे, तब वो तोतले हुआ करते थे। तो मोहम्मद गौस ने क्या किया दोस्तों? तानसेन की तोतली आवाज को ठीक किया था। मोहम्मद गौस ने क्या किया था? तानसेन की तोतली आवाज को ठीक किया था। ध्यान सुनिए दोस्तों, तानसेन ने संगीत की शिक्षा स्वामी हरिदास से ली। क्या दोस्तों? तानसेन ने संगीत की शिक्षा वृंदावन के स्वामी हरिदास से ली, जबकि तोतली आवाज को किसने ठीक किया था? मोहम्मद गौस। मुझे बताइए दोस्तों, अगर तानसेन की तोतली आवाज ठीक ना होती, क्या तानसेन की तोतली आवाज ठीक ना होती तो क्या कभी तानसेन इतने बड़े संगीतज्ञ बन पाते? बिल्कुल नहीं बन पाते। यानी नो डाउट तानसेन के संगीत गुरु स्वामी हरिदास से थे, क्लियर, हरिदास थे, लेकिन सबसे पहला काम किसने किया? मोहम्मद गौस ने किया, जो जिन्होंने उनकी तोतली आवाज को ठीक किया। अगर तोतली आवाज ठीक ना होती तो स्वामी हरिदास के कितना भी संगीत सिखाने पर तानसेन एक संगीत सम्राट ना कहलाते। तो मुझे बताइए तानसेन के जीवन में सबसे गुरु के रूप में सबसे बड़ा किसका महत्व होगा? मोहम्मद गौस का का होगा, या सुनो। और मोहम्मद गौस के मकबरे के करीब ही दोस्तों तानसेन का मकबरा भी अवस्थित है। तो ध्यान रखिएगा, मोहम्मद गौस के मकबरे के समीप ही किसका मकबरा है? तानसेन का मकबरा। क्लियर है दोस्तों? चलिए अगला पॉइंट मेरे साथ नोट करिएगा दोस्तों। नो डाउट ये क्या थे? ये बहुत बड़े सूफी संत थे। मोहम्मद गौस कौन थे दोस्तों? मोहम्मद गौस बहुत बड़े सूफी संत हुआ करते थे। और आप जब दोस्तों मध्यकालीन इतिहास में भक्ति और सूफी आंदोलन पढ़ते हैं तो आपको पता होगा दोस्तों, सूफी संत या सूफी सूफिज्म में बहुत सारे सिलसिले आते हैं, बहुत सारे क्या आते हैं उसमें छोटे छोटे पंथ आते हैं, बहुत सारे क्या आते हैं दोस्तों, सिलसिले आते हैं। तो ये जो मोहम्मद गौस थे सूफी संत तो थे, लेकिन सूफी में एक संप्रदाय दोस्तों सत्तारी संप्रदाय। कौन सा संप्रदाय? सत्तारी संप्रदाय। तो सूफी में एक संप्रदाय आया करता था सत्तारी संप्रदाय, और सत्तारी संप्रदाय के मानने वाले थे मोहम्मद गौस। तो मोहम्मद गौस के बारे में पहला पॉइंट, मोहम्मद गौस का मकबरा कहाँ पे है? हजीरा ग्वालियर में। मोहम्मद गौस वही है जिन्होंने तानसेन की तोतली आवाज को ठीक किया था। मोहम्मद गौस के बारे में ध्यान रखना दोस्तों, ये सूफी संत थे और सूफीज्म में सत्तारी सिलसिले या सत्तारी संप्रदाय को मानने वाले थे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण किसने कराया, क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण किसने कराया, तो एकदम स्टार लगा के लिख लीजिएगा कि मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण अकबर ने कराया था। किसने कराया था दोस्तों? नैन्सी तोमर, साहिबा साय किसने कराया था? गुलफसा खान और मोनिका राठौर। जल्दी मुझे बताएं, अगर आपसे पूछा जाएगा कि मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण किसने कराया था? अकबर ने। एक बार सब बोल दीजिए, मोहम्मद गौस का मकबरे का निर्माण किसने कराया था? अकबर ने कराया था। क्लियर दोस्तों? एक बार मैं क्या करता हूं, आपको इस मोहम्मद गौस के मकबरे के दर्शन करा देता हूं। क्लियर दोस्तों? आप इस स्क्रीन में फरमाइएगा दोस्तों, इतनी जी खूबसूरत इमारत दिख रही है, ये मोहम्मद गौस का मकबरा है। और यहीं पे किसका मकबरा है, किसकी समाधि है? तानसेन की समाधि भी है। क्लियर दोस्तों? इतनी बात याद रह जाएगा कि नहीं? चलिए दोस्तों एक पॉइंट और नोट करिएगा दोस्तों मोहम्मद गौस के बारे में कि मोहम्मद गौस ने एक ग्रंथ की रचना की थी। क्या दोस्तों? मोहम्मद गौस ने एक ग्रंथ की रचना की थी। मोहम्मद गौस के ग्रंथ का नाम है गुलजारे अबरार। क्या नाम था दोस्तों? मोहम्मद गौस के ग्रंथ का नाम था गुलजारे गुलजारे अबरार। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मोहम्मद गौस ने किस ग्रंथ की रचना की है, तो गुलजारे अबरार। क्या दोस्तों? गुलजारे अबरार। तो क्या क्या ध्यान रखना, एक बार फिर सुन लीजिए। मोहम्मद गौस तानसेन के गुरु थे, जिन्होंने तानसेन की तोतली आवाज को ठीक किया था। मोहम्मद गौस का मकबरा कहाँ पे है? तो ग्वालियर के हजीरा में है। किसने निर्माण कराया था? अकबर ने निर्माण कराया था। जो मोहम्मद गौस दोस्तों किस संप्रदाय को मानने वाले थे? तो सूफी मत में सत्तारी संप्रदाय को मानने वाले थे। मोहम्मद गौस ने किताब लिखी है दोस्तों, ग्रंथ लिखा है गुलजारे अबरार। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गुलजारे अबरार के लेखक कौन है, तो आपको क्या आंसर देना होगा? मोहम्मद गौस। क्लियर दोस्तों? चलिए उसके बाद मैंने क्या बताया दोस्तों, मैंने आप लोग को बताया कि मोहम्मद गौस के मकबरे के करीब ही किसका मकबरा आता है? मोहम्मद गौस के करीब ही दोस्तों तानसेन का। किसका मकबरा आता है दोस्तों? तानसेन का मकबरा या तानसेन की समाधि। तानसेन का मकबरा और तानसेन की समाधि। क्लियर दोस्तों? हेडिंग डालिएगा तानसेन का मकबरा। देखिए दोस्तों, मैं भी तानसेन की चर्चा नहीं करूंगा कि इनका नाम रामतनु पांडे या रामतनु मिश्रा था। फिर मैं ये अभी चर्चा नहीं करूंगा कि इनके पिता का नाम मकरंद था, इन्होंने शिक्षा स्वामी हरिदास ली थी, इन्होंने कौन कौन सी ग्रंथ लिखी, ठीक है। ये शुरुआती शुरुआत दौर में दोस्तों मानसिंह तोमर के दरबारी कवि थे। उसके बाद सूरी दौलत खां सूरी के दरबारी कवि हुआ करते थे। उसके बाद ये रामचंद्र बघेल के गायक, दरबारी गायक और कवि हुआ करते थे। उसके बाद दोस्तों कि ये रामचंद्र बघेल से अकबर के दरबार में चले गए थे। इनकी चर्चा ये खुद में एक बड़े टॉपिक है, इनकी चर्चा हम फिर कभी करेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है तानसेन के मकबरे की। तो कहाँ है तानसेन का मकबरा? मैंने अभी बताया हजीरा में। कहाँ पे है दोस्तों? हजीरा में, फूलबाग में रानी झांसी और झलकारी बाई की समाधि फूलबाग ग्वालियर में, और तानसेन का मकबरा हजीरा ग्वालियर में। इतनी बात क्लियर दोस्तों। किसके मकबरे के पास है? तो इनके गुरु, इनके गुरु दोस्तों क्या नाम था? मोहम्मद गौस। क्या नाम था? मोहम्मद मोहम्मद गौस के मकबरे के समीप। क्या दोस्तों? मोहम्मद गौर के मकबरे के समीप। क्लियर दोस्तों। इनकी जो मृत्यु हुई थी दोस्तों वो दिल्ली में हुई थी, इनकी मृत्यु ग्वालियर में नहीं हुई थी। इनकी मृत्यु कहाँ पे हुई थी दोस्तों? तानसेन की मृत्यु दिल्ली में हुई थी। और इन्होंने कह रखा था कि जब भी मेरी मृत्यु होगी होगी तो मेरे मेरी जो समाधि है, मुझे जो दफनाया जाएगा मेरे परम पूज्य गुरु मोहम्मद गौस के ही करीब दफनाया जाएगा। और तानसेन की शिक्षा की पूर्ति के उद्देश्य से अकबर के काल में दोस्तों तानसेन का मकबरा मोहम्मद गौस के या तानसेन को जो है मोहम्मद गौस के मकबरे में ही क्या किया जाता है? दफन किया जाता है। क्लियर दोस्तों? चलिए, आप सभी को पता है तानसेन को क्या कहते हैं हम? संगीत सम्राट। क्या कहते हैं दोस्तों? तानसेन को हम संगीत सम्राट कहते हैं। और दोस्तों कहानी है 1924 की। कब की दोस्तों?
वर्ष है 1924 की, और इस टाइम पे जो सिंधिया शासक थे वो माधवराव सिंधिया थे। कौन थे दोस्तों? इस टाइम पे जो सिंधिया शासक हुआ करते थे वो हुआ करते थे माधवराव सिंधिया। कौन हुआ करते थे दोस्तों? माधवराव सिंधिया प्रथम। ये वही माधवराव सिंधिया है दोस्तों जिनके नाम पर माधव नेशनल पार्क है शिवपुरी में। ये वही माधव है जिन्होंने विक्टोरिया भवन का निर्माण कराया और जॉर्ज कैसल भवन का भी निर्माण कराया। और इनका जो टाइम पीरियड है दोस्तों रफली 1905 से 1925 के आसपास है। और इन माधवराव सिंधिया के काल में ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, दिमाग एकदम शांत कर लीजिए, दिमाग में जितने भी हलचल चल रही होगी अपने दिमाग में एकदम शांत कर लीजिए, जो बता रहा हूं ध्यान सुनिए, क्योंकि यहां से एक क्वेश्चन आपके पेपर में छपेगा, मतलब छपेगा, लिख के ले लीजिए। क्लियर दोस्तों, क्या मैं बोल रहा हूं ध्यान सुनिए। कहानी है 1924 की। कब की कहानी है दोस्तों? 1924 की। कब की कहानी है नैन्सी? कब की कहानी है गुलफसा? कब की कहानी है साहिबा? जल्दी मुझे आंसर करें। कहानी है 1924 की। कब की है? 1924 की। इस टाइम पे सिंधिया शासक कौन थे? माधवराव सिंधिया। और माधवराव सिंधिया के काल में दोस्तों तानसेन की समाधि के करीब ही, मोहम्मद गौस के मकबरे के करीब ही दोस्तों तानसेन समारोह की शुरुआत की जाती है। किसकी शुरुआत की जाती है? तानसेन समारोह की। तो अगर आपसे पूछा जाएगा तानसेन समारोह कहां मनाया जाता है? ग्वालियर में। ग्वालियर में कहां? हजीरा में। हजीरा में कहां पे? तानसेन की समाधि में। कब से मनाया जा रहा है तानसेन समारोह? 1924 से मनाया जा रहा है। इस तानसेन समारोह की शुरुआत करने वाले सिंधिया शासक कौन थे? माधवराव सिंधिया प्रथम। इतनी बात क्लियर होगी दोस्तों। अब ध्यान से सुनिए मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। मैं इसे मिटा दूं, आपकी इजाजत हो तो मिटा दूं, अदरवाइज आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्लियर दोस्तों? चलिए मैं इसे रब करता हूं। अब मेरी कहानी ध्यान सुनिएगा दोस्तों। 25 से 30 दिसंबर 2021 के बीच में, कब से कब तक दोस्तों? 25 से 30 दिसंबर 2021 में दोस्तों क्या किया गया, ध्यान सुनिएगा, संतानवे नंबर का, कितने नंबर का? संतानवे नंबर का तानसेन समारोह मनाया गया। क्या मैं बोल रहा हूं, ध्यान सुनिएगा कि 25 से 30 दिसंबर 2021 के बीच में कितने नंबर का तानसेन समारोह, ये जरूर एकदम दिमाग में बैठाए रहिएगा, संतानवे। एक बार सब बोल दीजिए, 25 से 30 दिसंबर 2021 के बीच में कितने नंबर का मनाया गया? संतानवे नंबर का तानसेन समारोह। और तानसेन समारोह की शुरुआत कब से होती है, मैंने अभी अभी बताया। जल्दी मुझे नैन्सी तोमर से जल्दी मुझे आंसर कर दीजिए, जल्दी मुझे आंसर कर दीजिए। साहिबा साहब कब से? 1924 से। बहुत बढ़िया। किसके काल में शुरू हुआ था? तो माधवराव सिंधिया के काल में। किसके काल में? माधवराव सिंधिया के काल में। ये वही माधवराव सिंधिया जिन्होंने विक्टोरिया भवन का और जॉर्ज कैसर भवन का निर्माण कराया। क्लियर दोस्तों? 2021 में कितने नंबर का था दोस्तों? संतानवे नंबर का। अब क्या हुआ दोस्तों, इस समारोह में माननीय हमारे जो मुख्यमंत्री हैं चौहान जी, क्या शिवराज सिंह चौहान जी दोस्तों माननीय जो मुख्यमंत्री हैं वो इस संतानवे तानसेन समारोह में शिरकत किए और उन्होंने दो बड़ी बड़ी घोषणाएं कर दी। क्या बोल रहा हूं दोस्तों, ये जो संतानवे नंबर का जो तानसेन समारोह जो कि 25 से 30 दिसंबर 2021 के बीच में मनाया गया। इस समारोह में हमारे शिवराज सिंह चौहान गए। शिवराज सिंह चौहान ने दो बड़ी बड़ी घोषणाएं कर दी। क्या कर दी? शिवराज सिंह चौहान ने दो बड़ी बड़ी घोषणाएं कर दी। और वो दो बड़ी बड़ी घोषणाएं कौन सी थी दोस्तों? एक बड़ी घोषणा तो ये थी, इन्होंने कहा कि जिस तरह तानसेन समारोह मनाया जाता है उसी तर्ज पर बैजू बावरा समारोह भी मनाया जाएगा। क्या मनाया जाएगा दोस्तों? बैजू बावरा। क्या दोस्तों? बैजू बावरा समारोह भी मनाया जाएगा। और ये बैजू बावरा कौन थे दोस्तों? ये तानसेन के गुरु भाई थे, यानी तानसेन और बैजू बावरा दोनों ही स्वामी हरिदास के शिष्य थे। बैजू बावरा भी बहुत बड़े गायक थे, मान सिंह तोमर के दरबारी गायक थे और कुछ समय तक अकबर के दरबार में भी रहे। और इन बैजू बावरा की अगर आपसे समाधि पूछेगा तो वो चंदेरी में है। कहाँ पे है बैजू बावरा की अगर आपको समाधि पूछेगा तो वो है चंदेरी में। मैं पढ़ाऊंगा, जब चंदेरी का किला पढ़ाऊंगा दोस्तों तो आपको इसकी भी चर्चा करूंगा। तो शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि जिस तरह तानसेन समारोह मनाया जाता है उसी तरह हम बैजू बावरा समारोह को ही समारोह को भी जल्दी शुरू करने वाले हैं। दूसरी घोषणा इन्होंने ये कहा दोस्तों, जो तानसेन सम्मान होता है, कौन सा सम्मान दोस्तों? जो तानसेन सम्मान होता है और जो कालिदास सम्मान होता है। क्या दोस्तों? तानसेन सम्मान और कालिदास सम्मान, इसमें पहले दो दो लाख रुपए दिए जाते थे। क्या दोस्तों? इसमें पहले क्या किया जाता था? पहले दो लाख रुपए की राशि दी जाती थी सम्मान के रूप में। अब इसमें पांच लाख रुपए की राशि दी जाएगी। कितने लाख की? पांच लाख की। क्लियर है दोस्तों? और ये तानसेन सम्मान, कालिदास सम्मान कब से शुरू हुए, क्या है, पहला किसको मिला, 2020 में किसको मिला, ये सब बताऊंगा जब मध्य प्रदेश में हम लोग पुरस्कार पढ़ेंगे। बहुत सारे पुरस्कार बताऊंगा, बिल्कुल परेशान मत होइए। अभी के लिए तो इतना ध्यान रखिए कि शिवराज सिंह चौहान ने संतानवे तानसेन समारोह में दो बड़ी घोषणाएं करी। पहली घोषणा कि तानसेन समारोह की तर्ज में हम बैजू बावरा समारोह मनाएंगे, और दूसरी घोषणा किया कि जिस कालिदास सम्मान और तानसेन सम्मान जिसमें पहले दो लाख रुपए दिए जाते थे, अब इसकी राशि बढ़ाकर पांच लाख रुपए कर दी जाएगी। तो ध्यान रह जाएगा इतनी बात दोस्तों कि 25 से 30 दिसंबर 2021 के बीच में संतानवे तानसेन समारोह। क्लियर है? जल्दी से मुझे बता दीजिए दोस्तों, मोहम्मद गौस मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण किसने कराया था? जल्दी मुझे लाइव चैट में आंसर करें। अरे जल्दी लाइव चैट में आंसर करें कि मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण किसने कराया था? मोहम्मद गौस के मकबरे का निर्माण किसने कराया था? अकबर ने। किसने कराया था? अकबर ने। इतनी बात क्लियर हो जाएगी दोस्तों। चलिए हम थोड़ा सा कहानी को हम आगे बढ़ाते हैं। क्या करते हैं, तानसेन कहानी को थोड़ा सा <coughs> आगे बढ़ाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये 26 से, सॉरी दोस्तों लगता है मैंने 25 से डेट लिख दिया था, लेकिन इसकी शुरुआत कब से हुई थी थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा, माफी चाहूंगा। शुरुआत हुई थी इसकी 26 से 30 दिसंबर के बीच में। ये देखिए दोस्तों, ये है हमारे शिवराज सिंह चौहान और ज्योतिरादित्य सिंधिया और जो है दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश की जो संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर और ये सब दोस्तों किसकी संतानवे तानसेन समारोह की शुरुआत कर रहे हैं। क्लियर है? चलिए मुझे एक बात बताइए दोस्तों, एक बार जल्दी से मुझे आंसर कर दीजिए कि संतानवे तानसेन जो है तानसेन समारोह की शुरुआत कब होती है? जल्दी मुझे बता दीजिए तानसेन समारोह की शुरुआत कब होती है? 1924 से होती है, माधवराव सिंधिया के काल में। या सुनो, तानसेन समारोह की शुरुआत कब होती है? जल्दी मुझे बताइए। अरे तानसेन समारोह की शुरुआत 1924 में होती है, हाँ कि ना? और मुझे बताइए दोस्तों वर्ष 2024 में, क्या दोस्तों वर्ष 2024 में इस तानसेन समारोह के 100 वर्ष पूरे होंगे कि नहीं होंगे? वर्ष 2024 में इस तानसेन समारोह के 100 वर्ष पूरे होंगे, यानी शताब्दी समारोह मनाया जाएगा। क्या मनाया जाएगा? शताब्दी समारोह मनाया जाएगा। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, आपसे देखो ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि तानसेन समारोह की शुरुआत कब से हुई? 1924 से। अगर ये नहीं पूछेगा तो आपसे इनडायरेक्टली पूछेगा कि किस वर्ष तानसेन समारोह की शताब्दी समारोह मनाया जाएगा, यानी तानसेन समारोह का सौवां समारोह कब मनाया जाएगा? तो 2024 में। आप खुद देखिए ना, संतानवे नंबर का कब मनाया गया? 2021 में, जो 26 से 30 दिसंबर के बीच में मनाया गया। अंठानवे नंबर का कब मनाया जाएगा? इस साल दिसंबर माह में 2022 में। निन्यानवे नंबर का कब मनाया जाएगा? आप खुद देख लो 2023 में। और सौवें नंबर का कब मनाएगा? 2024 में। क्लियर दोस्तों? चलिए इतनी बात नोट कर लीजिएगा कि तानसेन समारोह का शताब्दी समारोह यानी 100 वर्ष कब होंगे? 2024 में। अब मेरे एक सवाल का आंसर दे दीजिए दोस्तों, काफी सामने से आपके सामने ये जो है घूम रहा है कि निम्न में से निम्नलिखित में से किस सिंधिया शासक के काल में तानसेन संगीत समारोह की शुरुआत होती है? मैंने कई बार बताया दोस्तों, माधव राव सिंधिया प्रथम। क्या दोस्तों? माधव राव सिंधिया प्रथम। क्लियर दोस्तों? चलिए अगले सवाल का <laughs> अगले सवाल का जवाब दीजिएगा दोस्तों, तानसेन संगीत समारोह की शताब्दी किस वर्ष आयोजित की जाएगी? मैंने अभी बताया 1924 से माधवराव सिंधिया के काल में शुरू हुई और 100 वर्ष यानी 2024 में तानसेन समारोह की शताब्दी समारोह यानी 100 वर्ष का जो समारोह है वो मनाया जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया दोस्तों? 2024 में। क्लियर है? <coughs> चलिए दोस्तों, उसके बाद एक पॉइंट और नोट करिएगा दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाएगा कि तानसेन समारोह, तानसेन तानसेन समारोह का आयोजन कौन करता है? क्या दोस्तों अगर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएगा कि तानसेन समारोह का आयोजन कौन करता है, तो नोट करिएगा मेरे साथ दोस्तों, दो दो संस्थाएं मिलकर इसका आयोजन करती है। एक संस्था तो वो है दोस्तों अलाउद्दीन, क्या दोस्तों? अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खां, अलाउद्दीन खां संगीत एवं कला एकेडमी। क्या दोस्तों? अलाउद्दीन खां संगीत, संगीत एवं कला एकेडमी, अलाउद्दीन खां संगीत एवं कला एकेडमी कहाँ पे है दोस्तों? ये एकेडमी भोपाल में है। कहाँ पे है? बिल्कुल कंफ्यूज ना होइएगा दोस्तों। अलाउद्दीन खां संगीत समारोह मैहर में मनाया जाता है। क्या?
अलाउद्दीन खां संगीत समारोह समारोह मैहर में मनाया जाता है, जिसे मैहर फेस्टिवल भी कहते हैं। लेकिन अलाउद्दीन खां संगीत एवं कला एकेडमी कहाँ पे है? भोपाल में। और दूसरी जो संस्था है दोस्तों वो मध्य प्रदेश का संस्कृति विभाग। क्या दोस्तों? मध्य प्रदेश का संस्कृति विभाग। और ये दो संस्थाएं मिलकर दोस्तों तानसेन समारोह का आयोजन करते हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा कि वर्तमान में मध्य प्रदेश की संस्कृति मंत्री कौन है, क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वर्तमान में मध्य प्रदेश संस्कृति मंत्री कौन है, तो वो है सुश्री उषा ठाकुर जी। कौन है दोस्तों? सुश्री उषा ठाकुर जी, जो कि महू विधानसभा से आते हैं। महू जिसका पूरा नाम क्या है? महू जिसका पूरा नाम military headquarter of war. Mhow जहां पे पशुपत, जहां पे दोस्तों परशुराम शोध पीठ है। महू जहां से सादत खान ने, क्या दोस्तों, सादत खान ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का अलग जगाया था। महू में ही दोस्तों आपको भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सामाजिक विज्ञान संस्थान मिलेगा, जिसे 2016 में विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया था। महू में ही दोस्तों आप लोग को वांचू पॉइंट मिलेगा, जहां से हमारी चंबल नदी ओरिजिनेट होती है। तो ध्यान रखिएगा कि इस अलाउद्दीन तानसेन समारोह का आयोजन एक अलाउद्दीन खां अलाउद्दीन खां कला एवं संगीत एकेडमी और मध्य प्रदेश का संस्कृति विभाग, ये दोनों संस्थाएं मिलकर करती हैं। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा डी, यानी आपको आपको उस्ताद अलाउद्दीन खां भी मिलेगा और संस्कृति विभाग, ये दोनों विभाग ही मिलकर तानसेन समारोह का आयोजन करते हैं। तो नोट कर लीजिएगा, तानसेन समारोह का आयोजन कौन सी संस्था मिलकर करती है? तो एक है दोस्तों उस्ताद अलाउद्दीन खां कला एवं संगीत एकेडमी और दूसरा है मध्य प्रदेश का संस्कृत विभाग। क्लियर दोस्तों? चलिए अगला सवाल आपसे क्या पूछा गया है कि 2021 में तानसेन समारोह का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? जल्दी मुझे बताएं कौन सा? संतानवा। और सौवां समारोह कब होगा? 2024 में। क्लियर दोस्तों? चलिए।